Chemistry book two chapter number twelve. Last time हम लोगों ने फॉर्मेल्डिहाइड या जिसको आप मेथनल भी बोलते हो, मेथनल, इसकी प्रिपरेशन देखी थी। इसमें हमने देखा था कि आप मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अल्कोहल्स जो हैं उनको ऑक्सीडाइज़ करके अल्डिहाइड्स प्रिपेयर कर सकते हो। ठीक है, अल्कोहल्स की जब ऑक्सीडेशन की जाती है तो अल्डिहाइड्स प्रिपेयर होते हैं। और फिर फर्दर हम लोगों ने लास्ट टाइम ये देखा था कि अल्कोहल्स भी आगे फिर टाइप्स होती हैं ना। अगर तो आप प्राइमरी अल्कोहल को लेते हो और उसकी आप ऑक्सीडेशन करते हो किसी भी तरीके से, ठीक है, ऑक्सीडेशन में आप कोई भी कैटलिस्ट यूज़ कर सकते हो, what ever process. आप प्राइमरी अल्कोहल्स को जब ऑक्सीडाइज़ करते हो तो आपके पास अल्डिहाइड्स प्रिपेयर होते हैं। जब आप किसी सेकेंडरी अल्कोहल को ऑक्सीडाइज़ करते हो, सेकेंडरी अल्कोहल्स कौन से होते हैं? सेकेंडरी अल्कोहल्स ऐसे अल्कोहल्स होते हैं जिसमें आपका जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो जिस कार्बन के साथ अटैच्ड है उसके जो आगे बॉन्ड्स हैं ना, उनमें से कम अज़ कम दो कार्बन के बॉन्ड्स होने चाहिए, तीसरा हाइड्रोजन। तो ये इस शेप का जब कोई अल्कोहल होता है, आगे कुछ भी हो सकता है इस कार्बन के साथ, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो इस शेप के अल्कोहल को आप सेकेंडरी अल्कोहल कहते हो। ये आपके पास कीटोन्स जनरेट करते हैं जब इनकी आप डिहाइड्रेशन डिहाइड्रोजनेशन करते हो। और जब आप किसी टर्शरी अल्कोहल का रिएक्शन कराते हो तो ये रिएक्शन होता ही नहीं है। ठीक है, इससे पहले भी मैं डिस्कस कर चुका हूँ कि जब आप डीहाइड्रोजनेशन की बात कर रहे हो, डीहाइड्रोजनेशन या हाइड्रोजन रिमूव करना, तो इनफैक्ट इसका मतलब ऑक्सीडेशन ही है इस कॉन्टेक्स्ट के अंदर। और ऑक्सीडेशन, क्योंकि आपको पता है ऑक्सीडेशन तीन तरीकों से डिफाइन होती है। पहला तो ये होता है कि अगर तो आप एडिशन ऑफ ऑक्सीजन कर रहे हो, एडिशन ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है, या फिर आप रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन कर रहे हो, रिमूवल ऑफ हाइड्रोजन को हम डिहाइड्रोजनेशन भी बोलते हैं। और फिर आप रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स अगर कर रहे हो, रिमूवल ऑफ इलेक्ट्रॉन्स या किसी चीज़ का चार्ज आप रेज कर रहे हो, इसको भी हम ऑक्सीडेशन ही बोलते हैं। तो ये डेफिनेशन होती है ऑक्सीडेशन की। तो आप देख सकते हो कि हमारी जो डिहाइड्रोजनेशन मैंने आपको बोला था ना, जैसे अल्डिहाइड निकला भी अल्कोहल डिहाइड्रोजनेशन से है, अल्डिहाइड अल्कोहल डिहाइड्रोजनेटेड, ठीक है। तो बेसिकली ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स, यहाँ से आपको नाम से पता चल जाता है कि अल्कोहल्स की ऑक्सीडेशन करने से अल्डिहाइड प्रिपेयर हुआ है। ठीक हो गया। आज के लेक्चर में जो हम लोगों ने पर्टिकुलरली बात करनी है वो है एसीटल्डिहाइड की। एसीटल्डिहाइड, अगेन ये जो एसीटल्डिहाइड है ये एक कॉमन नेम है, इसी कंपाउंड का जो एग्जैक्ट नेम है I U P A C standards के मुताबिक वो है एथेनल। ठीक है, एसीटल्डिहाइड हम इसको इसलिए बोलते हैं क्योंकि ये एसिटिक एसिड से डिराइव हुआ है, एसिटिक एसिड, जो कि जो आप सिरका वगैरह यूज़ करते हैं ना घरों में, उसका मेजर जो कॉन्स्टिट्यूएंट है वो एसिटिक एसिड होता है। एसिटिक एसिड से जो अल्डिहाइड जो डिराइव हुआ है that is acetaldehyde, तो इस वजह से हम उसको एसिटल्डिहाइड भी बोलते हैं। इसका जो जनरल नाम है वो एथेनल है, क्योंकि ये इथेन से भी डिराइव हुआ है। आप इथेन ड्रॉ करो, सी एच एच, इसी तरह सी एच एच एच, और अब आप कैसे क्या करो कि इसको आप अल्डिहाइड बना दो। अब अल्डिहाइड बनाने के लिए आपको दो हाइड्रोजन रिमूव करने पड़ेंगे। अब इस कार्बन के दो बॉन्ड्स खाली बच गए ना इस वाले के, तो यहाँ पे आप दो हाइड्रोजन्स की जगह डबल बॉन्ड ओ लगा दो, ठीक है। अब ये जो चीज़ मैंने बनाई है इसको बोलते हैं एथेनल, ठीक है। इसमें आप देख सकते हो कि कॉर्नर के ऊपर C double O C double bond O group लगा हुआ है, इस वजह से ये एक अल्डिहाइड है। एसिटल्डिहाइड की प्रिपरेशन के लिए मुख्तलिफ मेथड्स हैं। हम लोग स्टार्ट करते हैं सबसे जो ओल्डेस्ट मेथड यूज़ किया जाता, ऑलमोस्ट सिक्सटीन सेवनटीन सेंचुरी के अंदर ये आप मेथड यूज़ करते थे, जिस मेथड में आप कर वही रहे हो कि आप एक अल्कोहल लेते हो। अब डेफिनेटली इसमें आप इथाइल अल्कोहल लोगे, क्योंकि पहले आप मेथाइल अल्कोहल ले रहे थे तो मेथनल बन रहा था, इसमें आप एथाइल अल्कोहल लोगे, ठीक है। एथाइल अल्कोहल या एथेनॉल का क्या फॉर्मूला होता है, सी एच थ्री, ठीक है, एक तरफ, उसके बाद सी एच थ्री, पहले तो आप इथेन लिखो, अब इथेन को आपने अल्कोहल बनाना है, ठीक है, तो आप इधर से एक एच हटा दो, ये सी एच टू बना दो इसको, यहाँ से ये पहले तीन एच है ना इस वाले कार्बन के साथ, इसके आप दो एच कर दो, और वो जो एक उसकी आर्म खाली बच जाएगी, फिर तीन एच में से दो एच हो गए और एक के साथ आप ओ एच लगा दो, इसको हम इथाइल अल्कोहल बोलते हैं। या आपने जनरली इसको यूँ लिखा हुआ पड़ा होगा C H three C H two O H, ठीक है। एथाइल अल्कोहल के अंदर जब आप ऑक्सीडेशन करते हो इसकी, अब अगेन सिर्फ जो ओल्डेस्ट बाय ओल्डेस्ट मेथड ये था कि आप इसके अंदर सिल्वर को एज अ कैटलिस्ट यूज़ करते थे, ठीक है। फिर बाद में थोड़ा सा लेटर लेटर मेथड्स में ये हुआ था कि उन लोगों ने फिर कॉपर को एज अ कैटलिस्ट यूज़ करना शुरू कर दिया था। कॉपर तो चलो फिर सस्ता है, silver is a very expensive metal, आपको इस बात का पता है, ये चांदी है, ठीक है, बड़ी महंगी चीज़ है। तो जब आप लार्ज स्केल प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप इसको यूज़ नहीं कर सकते। साथ में आपको इसमें टेम्परेचर भी रेज़ करना पड़ता है, ऑलमोस्ट पाँच सौ डिग्री सेल्सियस तक अगर आप सिल्वर को यूज़ कर रहे हो, या अगर आप कॉपर को यूज़ करते हो तो तीन सौ डिग्री सेल्सियस तक आप टेम्परेचर भी रेज़ करते हो। तो इस तरीके से आपके पास अल्डिहाइड बन जाता है। और अल्डिहाइड जो होता है वो अगेन सी एच थ्री होगा एक तरफ को आपके पास, फिर C double bond O H, ये एथेनॉल आपके पास बन जाएगा और साथ में वाटर लिबरेट होगा। ये एग्जैक्टली कुछ ऐसा ही रिएक्शन आप पीछे भी वैसे देख चुके हुए हो, आप इसको बैलेंस करके देख सकते हो। अभी तो ये फ़िलहाल बैलेंस्ड नहीं है।
अच्छा, इसके बाद जो नेक्स्ट टेक्निक इस्तेमाल की गई, ये सबसे ओल्डेस्ट अभी मैंने आपको बताई है, जो इससे नेक्स्ट टेक्निक थी वो कहलाती थी हाइड्रेशन ऑफ अल्काइंस। ये मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप ऐसा करो कि आप चैप्टर एट के ऊपर जाओ और वहाँ पे हाइड्रेशन ऑफ अल्काइंस वाला जो टॉपिक है ना उसको एक नज़र देख लो, तो आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि अल्डिहाइड्स किस तरीके से प्रिपेयर किए जाते हैं अल्काइंस के थ्रू। अल्काइंस आपको पता है कि किन चीज़ों को बोलते हैं जिनमें आपके पास ट्रिपल बॉन्ड होता है कार्बन कार्बन का, सी ट्रिपल बॉन्ड सी, ठीक है। यहाँ से आगे ज़रूरी नहीं है कि हाइड्रोजन दोनों तरफ लगा हुआ हो, अगर लगा हुआ होगा तो फिर हम इसको इथाइन बोलेंगे, एथाइन, ठीक है। ये आपके पास हो गया एथाइन। अब अगर आप एथाइन के अंदर वाटर डालो, हाइड्रेशन का मतलब क्या होता है, हाइड्रा से निकला है ये, हाइड्रा is water, ठीक है। तो वाटर की एडिशन की जा रही है, हाइड्रेशन। अगर इसमें आप वाटर डालते हो, वाटर आपको पता है क्या होता है, एच और ओ एच, ठीक है, इसमें कोवलेंट बॉन्ड है और आपको पता है कि हाइड्रोक्सिल ग्रुप पे पार्शियल नेगेटिव और हाइड्रोजन पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है वाटर के अंदर। अब अगर आप इसका रिएक्शन करवाओ, और मैं आपको थोड़ा सा रिवाइज करवा दूं, अपने चैप्टर एट के अंदर एक चीज़ पढ़ी थी, मार्कोनिकोज रूल, मार्कोनिकोज प्रिंसिपल या मार्कोनिकोज रूल, या वैसे डबल एफ भी होता है इसमें। ये आपने ये पढ़ा था कि जब कोई नेगेटिव रीजेंट जो होता है ना वो अटैक करता है तो वो किसी ऐसे हाइड्रोजन के साथ, ऐसे कार्बन के साथ जाके बॉन्ड होता है जिस पे कम नंबर ऑफ हाइड्रोजन एटम्स हों, ठीक है। मैं रिपीट कर देता हूँ, जब भी किसी आप अल्काइन का रिएक्शन करवाते हो किसी भी नेगेटिव रीजेंट या पॉजिटिव रीजेंट या किसी भी इस तरह की चीज़ के साथ, तो जो उस एडिशन वाली जो चीज़ है उसका जो नेगेटिव वाला पार्ट है वो उस कार्बन के साथ जाके अटैच होता है जिसके साथ कम हाइड्रोजन एटम्स हों। इस केस में तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता because इसमें दोनों पे ही दो दो एक एक हाइड्रोजन है। मसलन अगर ऐसी सिचुएशन होती C triple bond C single bond C H three और यहाँ पे एच लगा हुआ है, अगर इसके अंदर आप एच टू ओ डाल दो या एच सी एल अगर डाल दो फॉर एग्जांपल, अब आपको पता है कि C L is the negative part, तो ये सी एल किस पे जाके अटैक करेगा, ये सी एल जाके अटैक करेगा उस कार्बन के ऊपर जिस पे कम हाइड्रोजन्स हैं, और वो ये वाला कार्बन एटम है, क्योंकि इस पे एक है और इस पे एक भी नहीं है, तो इस वाले के ऊपर जाके अटैक करेगा, और ये जो हाइड्रोजन है ये जाके इस वाले पे जाके इसके साथ रिएक्शन होगा, ठीक है। और आप एरो हमेशा नेगेटिव टू पॉजिटिव साइड पे लगाते हो। ये मार्कोनिकोस प्रिंसिपल मैंने थोड़ा सा रिवाइज करवा दिया। अब हम डायरेक्ट जाते हैं इसी की एप्लीकेशन के ऊपर कि अल्काइंस को डिहाइड्रेशन से एक्चुअली होता क्या है। अगर मैं C triple bond C H H यानी जो कि इथाइन है, इथाइन को आप एसिटालाइन भी बोलते हो, एसिटाई सॉरी एसिटाइलिन एसिटाइलिन भी बोलते हो, आप एसिटाइलिन लो और इसकी आप हाइड्रेशन करो, इसको पार्शियल चार्ज कर लेते हैं हम। तो क्या होगा कि जो नेगेटिव पार्ट है ये किसी भी के साथ अटैच कर दो, इस केस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ये यूं करके रिएक्शन होगा, double bond triple bond break होकर डबल बॉन्ड में चेंज हो जाएगा, ठीक है। एक तरफ को एक एक्स्ट्रा एच आ जाएगा, इधर एच टू हो जाएगा, और इधर एक एच तो लगा हुआ था पहले, और साइड पे एक ओ एच भी लग जाएगा। अब अगर अगेन आप थोड़ा सा रिकॉल करो पिछले चैप्टर्स के अंदर से, तो आप इस बात को पढ़ चुके हो कि जो C H two C H होता है ये क्या कहलाता है, C H two C H basically पूरा का पूरा एक ग्रुप है जो कि विनाइल ग्रुप कहलाता है, ठीक है। और इसीलिए इस पूरे कंपाउंड को हम बोलते हैं विनाइल अल्कोहल, ये जो प्रोडक्ट अभी आपके पास बना है। अब विनाइल अल्कोहल जो है ये क्या करता है कि ये रीअरेंज हो जाता है, और रीअरेंज ये किस तरीके से होता है कि यहाँ से ये जो बॉन्ड है ये ऑक्सीजन के ऊपर शिफ्ट होता है, ठीक है, और यहाँ से ये जो एक डबल बॉन्ड है अगेन ये उस साइड पे शिफ्ट हो जाता है। और ओवरऑल रीअरेंजमेंट कुछ ऐसे होती है कि एक हाइड्रोजन, ये जो ओ एच वाला हाइड्रोजन है ना, एक ये वाला, ये एच हाइड्रो यहाँ पे आ जाता है, तो ये सी एच थ्री बन जाता है, ये डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में चेंज हो जाता है, यहाँ पे सी, और वो जो सिंगल बॉन्ड ओ था ना ये डबल बॉन्ड में चेंज हो जाता है, और ये ऊपर वाला एच इसी तरीके से लगा रहता है, ठीक है। अब आप देखो कि ये क्या बन गया है, ये एथेनॉल बन गया या acetaldehyde बन गया, जिसकी हम लोगों ने बात की थी। ये जो अभी मैंने आपको प्रोसेस बताया ना कि आपका हाइड्रोजन एक शिफ्ट हो गया है विद इन the compound, ये अपनी मर्जी से नहीं हो जाता, इसको शौक होता है, मतलब ये एक्चुअली ये है कि मतलब इस ये ज़्यादा बेहतर अरेंजमेंट में आ जाता है, ज़्यादा स्टेबल फॉर्म में आ जाता है जब इसकी शेप ये होती है। और इस प्रोसेस को हम टोटोमराइजेशन बोलते हैं। तो तो I am not sure इसके एग्जैक्ट स्पेलिंग क्या होते हैं, टोटोमर्स, टोटोमराइजेशन। ये भी आप अगर चैप्टर नंबर सेवेंथ पे जाओ ना तो वहाँ पे आप देख चुके हो कि टोटोमर्स किन चीज़ों को बोलते हैं। तो इसमें प्रोटॉन, बेसिकली प्रोटॉन की लोकेशन चेंज हो जाती है within the compound, chemical formula overall वही रहता है, स्ट्रक्चरल फार्मूला चेंज हो जाता है। It's a type of structural isomerism. अच्छा, फ़िलहाल हम ये बात कर रहे थे कि आप एसिटाइलिन की हाइड्रेशन करते हुए विनाइल अल्कोहल बनाते हो और विनाइल अल्कोहल की टोटोमराइजेशन हो जाती है और वो acetaldehyde बना देता है, ठीक है। ये जो वाटर आप जनरेट करते हो, ये वाटर आप मर्क्यूरिक सल्फेट, क्योंकि वन परसेंट सोल्यूशन आप लेते हो और साथ में आप सल्फ्यूरिक एसिड का फोर्टी परसेंट सोल्यूशन लेते हो, थोड़ा सा टेम्परेचर भी आप रेज करते हो सिक्सटी डिग्रीज तक, तो आप एग्जैक्टली ये रिएक्शन जैसे आप चाह रहे हो बिल्कुल परफेक्टली उस तरीके से होता है। इसके अलावा अगर आप एसिटाइलिन ना लेते बल्कि कोई और आप अल्डिहाइड अल्काइन ले लेते, ट्रिपल बॉन्ड सी सी, ये वाला हम अल्काइन लेके देखते हैं इसमें क्या होगा।
यहाँ पे एक एच लगा दें। अब अगर इसकी आप हाइड्रेशन करते हो तो सबसे पहला स्टेप, अब आप खुद सोचो क्या होना चाहिए। मैंने कहा था कि मार्कोनिकोस प्रिंसिपल इसमें अप्लाई होगा क्योंकि नेगेटिव पार्ट जाके अब रिएक्ट करेगा इस वाले कार्बन के साथ, ठीक है। तो ओवरऑल जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा ये एच जाके अटैच हो जाएगा इस वाले के साथ, ठीक है। और ये हमेशा नेगेटिव से पॉजिटिव की तरफ एरो बनाते हैं केमिस्ट्री में। अच्छा, प्रोडक्ट आपके पास जो बनेगा वो बनेगा सी के पास साथ पहले एक एच लगा हुआ था, अब दो एच लगे हुए होंगे, एक ऊपर लगा देते हैं, एक साइड पे लगा देते हैं। ये पहले ट्रिपल बॉन्ड था, अब डबल बॉन्ड में चेंज हो गया, यहाँ पे सी, ठीक है। उसके बाद अगेन आगे अगर आप यहाँ पे मैंने बोला था इस सी के साथ ओ एच आके अटैच हो जाएगा, ओ एच, और फिर आगे ये सी, और ये इसी तरीके से एच एच और एच। अब मैंने आपको बोला था कि क्या होगा इसके अंदर, टोटोमराइजेशन होगी क्योंकि ये जो कंपाउंड बना हुआ है ये विनाइल बन गया है, C H three C H two, बल्कि सॉरी ये विनाइल अल्कोहल नहीं बना इस सिचुएशन में, ये विनाइल ग्रुप वाकई नहीं बना। वो एसिटाइलिन के केस में विनाइल बना था, इसमें ये विनाइल नहीं बना। अच्छा, हम बात कर रहे हैं कि अब टोटोमराइजेशन होगी, ये अपने आप को स्टेबलाइज करने की कोशिश करेगा, और जिस तरह उसमें इसने किया था कि ये सबसे पहले तो ऑक्सीजन के साथ से एक एच रिमूव होगा, इस वाले को आप रिमूव कर दो यहाँ से, ठीक है, और ये जो डबल बॉन्ड है ये सिंगल बॉन्ड में आप चेंज कर दो, तो ये हो गया सिंगल बॉन्ड। इस ऑक्सीजन के साथ से एक आपने रिमूव कर दिया, और वो जो एक एच है वो आके यहाँ पे आप लगा दो उसके साथ, ठीक है, क्योंकि इस कार्बन का एक बॉन्ड। अब आप देखो बाकी सब कुछ ठीक है, सिर्फ एक मसला रह गया है, इस कार्बन का और इस ऑक्सीजन का एक एक बॉन्ड कम है, तो ये आपस में डबल बॉन्ड बना देंगे, ठीक है। इंटरेस्टिंगली अगर अब आप गौर करो तो ये जो प्रोडक्ट बना है ये एसीटोन बन गया, ठीक है। एसीटोन का दूसरा केमिकल नाम जो है वो प्रोपेनोन भी है, प्रोपेनोन। एसीटोन या प्रोपेनोन आपने बना दिया है जो कि एक कीटोन की टाइप है। तो ओवरऑल रिजल्ट जो इस पूरी कहानी से निकला वो क्या निकला? रिजल्ट इस पूरी कहानी से ये निकला कि अगर तो आप किसी इथाइन की हाइड्रेशन करते हो तो आपके पास अल्डिहाइड प्रोड्यूस होता है, और अगर आप कोई भी और अल्काइन लो, इथाइन के अलावा आप कोई भी ले लो, उसकी अगर आप हाइड्रेशन करो तो आपके पास हमेशा करस्पॉन्डिंग कीटोन बन जाता है with the same number of carbon atoms. अच्छा, नंबर ऑफ कार्बन एटम्स के ऊपर हम एक दफ़ा फिर से देख लेते हैं। नंबर ऑफ कार्बन एटम्स, हाँ, नंबर ऑफ कार्बन एटम्स उतने ही रहते हैं, ठीक है। आ, यहाँ पे हम लोग बात कर रहे थे, ये हम लोगों ने एक कंक्लूजन निकाल लिया। इसके बाद जो थर्ड मेथड है, अभी तक हम लोग दो मेथड्स देख चुके हैं, तीसरा जो मेथड है वो कहलाता है वैकर्स प्रोसेस।
Wacker's process. Wacker's process basically बहुत बड़े लेवल पे अगर आपने करना हो ना, लार्ज स्केल प्रिपरेशन, उसके लिए इस्तेमाल होता है, क्योंकि ये जो पीछे आप दोनों मेथड्स देख के आए हो ना, ये बहुत एक्सपेंसिव पड़ते हैं अगर आप बड़े लेवल पे बहुत ज़्यादा अमाउंट में आपने प्रिपेयर करना हो अल्डिहाइड। वेकर्स प्रोसेस में जिस तरह ऊपर आपने इथाइन इस्तेमाल किया था ना, वेकर्स प्रोसेस में आप इथीन इस्तेमाल करते हो। इथीन, इथीन का फॉर्मूला क्या होता है? C H H double bonded with C H H, ठीक है, ये आपके पास इथीन है और इसमें आप डायरेक्ट ऑक्सीडेशन कर देते हो इथीन की, और in the presence of palladium chloride, ठीक है, palladium chloride P D C L two होता है, और साथ में आप क्यूप्रिक क्लोराइड यूज यूज़ करते हो C U C L two. Cupric क्यों बोल रहा हूँ मैं इसको? क्योंकि अगर क्यूप्रस क्लोराइड होता तो क्यूप्रस का चार्ज होता है सी you plus one, तो वो सी you C L हो जाता, ठीक है। This is cupric chloride या कॉपर क्लोराइड आप बोल सकते हो in short. This is C U C L two, ये टू इधर नीचे आ गया। और साथ में आप टेम्परेचर इस प्रोसेस में आपको रेज नहीं करना पड़ता, इसी वजह से ये लार्ज स्केल प्रिपरेशन में यूज़ होता है। ये दोनों बहुत ही चीप कैटलिस्ट हैं। डायरेक्ट आप कह दो एक तरह से कि एयरेशन कर रहे हो आप, एयर पास की कराई जाती है इस इथाइन के इथीन के अंदर से, और आपके पास अल्डिहाइड यील्ड हो जाता है। ये सबसे इजी प्रोसेस है, इस वजह से ये बहुत लार्ज स्केल प्रोसेस में यूज़ होता है। इंडस्ट्री में ये वाला प्रोसेस इस्तेमाल किया जाता है अल्डिहाइड्स को प्रिपेयर करने के लिए, इन पर्टिकुलरली अगर आप बात करो एसिटल्डिहाइड को प्रिपेयर करने के लिए, ठीक है। इससे जो नेक्स्ट मेथड है वो है डायरेक्ट ऑक्सीडेशन। अच्छा, जब ऑक्सीडेशन का वर्ड आपके जहन में आता है तो आपके जहन में क्या आता है? आप ऑक्सीजन ऐड कर रहे हो, ठीक है। ऑक्सीजन तो आप पीछे भी ऐड कर रहे थे, पीछे जो आपने रिएक्शन देखा है उसमें भी ऑक्सीजन ऐड हो रही थी, और जो सबसे फर्स्ट मैंने बताया था उसमें भी ऑक्सीजन ही ऐड कर रहे थे। फ़र्क किस चीज़ का होता है? मेथड या जो पाथ आप यूज़ कर रहे हो ना, फॉर एग्जांपल आप जो कंडीशंस हैं रिएक्शन की वो चेंज हो रही हैं हर सिचुएशन में, ठीक है। مثلا आप टेम्परेचर डिफरेंट दे रहे हो, ठीक है, या आप क्या कर रहे हो कि कैटलिस्ट्स डिफरेंट यूज़ कर रहे हो, या कुछ सर्टेन कंडीशंस में आपको प्रेशर रेज करना पड़ता है या ऐसे, तो ये मुख्तलिफ कंडीशंस होती हैं जो मुख्तलिफ हो जाती हैं। एक आपको पता है कि बहुत ही स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो मैं बार बार आपको बताता आ रहा हूँ पिछले लेक्चर्स में भी, वो है potassium dichromate. Dichromate C R two O seven को बोलते हैं, नेगेटिव टू चार्ज होता है, इस वजह से इधर के टू हो जाता है, ठीक है। K two C R two O seven which is potassium dichromate और सल्फ्यूरिक एसिड जब आपस में रिएक्ट करते हैं तो ये बहुत ही स्ट्रॉन्ग फॉर्म में ऑक्सीजन जनरेट करते हैं, जिसको नेसेंट ऑक्सीजन बोलते हैं, ठीक है। एग्जैक्ट रिएक्शन अगर आप देखना चाहते हो, वैसे आप आपको खुद ये रिएक्शन लिखा आना चाहिए, अब सोचो क्या बनना चाहिए, इसका पॉजिटिव पार्ट और इसका नेगेटिव पार्ट रिएक्ट करेंगे, डेफिनेटली करेंगे, पोटेशियम सल्फेट बन जाएगा। Potassium sulphate K S O four, sulphate पे माइनस टू चार्ज होता है, K two S O four बन गया। अच्छा, क्रोमियम भी तो एक पॉजिटिव चार्ज चीज़ है ना, क्रोमियम भी तो सल्फेट अपना बनाएगी, तो साथ एक क्रोमियम सल्फेट भी बन जाएगा, C R S O four. अब आपको पता है कि क्रोमियम पे प्लस थ्री चार्ज है, सल्फेट पे माइनस टू है, तो जब ये आप इसको तरीके से लिखोगे, वो थ्री और टू जब नीचे आएंगे तो वो शेप कुछ ऐसे ले लेंगे, यहाँ पे टू आ जाएगा और इस पूरे के साथ होल थ्राइस आ जाएगा, ठीक है, S O four whole thrice. एक ये सल्फेट बन गया, ये दो सल्फेट्स बने और साथ में क्या होता है, वाटर और नेसेंट फॉर्म में ऑक्सीजन जनरेट होती है, ठीक है। इस रिएक्शन को अगर आप बैलेंस करना चाहते हो तो आप बैलेंस करके देख सकते हो कि ये बिल्कुल परफेक्ट है। यहाँ पे तीन सल्फेट्स हैं और एक सल्फेट यहाँ पे है, तो यहाँ पे चार सल्फेट्स हो गए ओवरऑल, ठीक है। चार सल्फेट्स करने की वजह से हाइड्रोजन्स यहाँ पे आठ हो गए हैं और राइट साइड पे हाइड्रोजन्स यहाँ पे दो हैं, तो यहाँ पे फोर अटैच हो गया, जिसकी वजह से अब मसला ये हुआ कि यहाँ पे लेफ्ट साइड पे ऑक्सीजन सात हैं सल्फेट्स के अलावा और यहाँ पे फोर एंड वन फाइव हैं, तो इसको सेवन करने के लिए यहाँ पे थ्री लगाना पड़ेगा। तो ये आप देख लो, ये एक बैलेंस्ड रिएक्शन है नेसेंट फॉर्म में ऑक्सीजन जनरेट करने के लिए, और ये आपको खुद लिखने आना चाहिए। पोटेशियम डाइक्रोमेट और सल्फ्यूरिक एसिड मिलके नेसेंट ऑक्सीजन जनरेट कराते हैं, ठीक है। और ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है ये रिएक्ट करती है किस चीज़ के साथ, एथेनॉल के साथ। एथेनॉल हम पीछे भी देख चुके हैं, C H three C H two O H, और ये रिएक्शन एथाइल एथेनॉल बना देता है, आप कह लो C H three C double bond O H, ठीक है। और साथ में आपके पास वाटर प्रोड्यूस होता है। ये जो नेसेंट ऑक्सीजन है ये बेसिकली कर क्या रहा है, ये नेसेंट ऑक्सीजन एक इस वाले हाइड्रोजन को और एक इस कार्बन के हाइड्रोजन को रिमूव करा रहा है। तो ये जो दोनों से एक एक हाइड्रोजन कम हो जाएगा तो ये दोनों आपस में एक एक्स्ट्रा बॉन्ड बना लेंगे, ठीक है। और आपके पास बाकी सारी शेप वही रहेगी कंपाउंड की। तो ये एथेनॉल प्रोड्यूस हो गया। इसके अलावा एक और मेथड है ऑक्सीडेशन ऑफ अल्कोहल्स, और इसी के साथ हम आगे बात कंटिन्यू करेंगे इसे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, जो कि अल्डिहाइड्स का फाइनल प्रिपरेशन मेथड होगा, और साथ में हम देखेंगे कि कीटोन्स को किस तरीके से प्रिपेयर किया जा सकता है इससे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर।